बूंदी में तीनों ही विधान सभासी पर कॉंग्रस अपनी जीत दर्च की है इस जीत में हिंडोली से ऐशोग चांदना कॉंग्रस प्रत्याशी ने 45,004 मतों से जीत दर्च करते हुए भाजपा के प्रभुलाल सैनिक को हराया वहीं भाजपा से चंदरकान ताम एकपाल को हर केश वराए पाटन से कॉंग्रस प्रत्याशी क्या प्रेमी ने लगबग 17,877 मतों से जीत दर्च की वहीं बूंदी विधान सभा के अगर बात करें तो बूंदी विधान सभा में बाजपा प्रत्याशी अशोक डोगरा को हराती भे कॉंगरस प्रत्याशी हारी मुहन SHARBA न बिखने को मिला हर तरफ कारी करता हूं द्वारा पटा के जला कर मिठाईया बाटी और बूनी जिरे में कॉंगर्स की जवर्दस्त जीत की वधाईया दी। बूंदी को एक नई दिशा देने का सोच के साथ विखास करूँ राजे में सरकार तो बाज़पा की बनी है बूंदी जीले में तीनों फोंग्रेस की सीटे हैं किसा माहूल है बूंदी में क्या कहींगे चेंजियार बूंदी में स्री अशोग गैलोट की नेतियों के ऊपर जो बूंदी की जनता ने, किसानों ने, सरवहारा वर्ग ने, सिक्षित वर्ग ने जो उनकी नेतियों को सरहा करके कॉंग्रेस के उम्मीदवारों को जिताने का जो निर्ने किया ऐसी नेतियां भारतिये जनता पार्टी की सरकार नकभी बना पाएगी और मुझे तो ये शक है क और गेलो उतने लागों की सरवारा वर्क के लिए उसको ये सरकार चला भी नहीं पाएगी और इसको बंद गरेगी गेलो साब ने इस्तिफा दिया है राजस्तान में वाज़ता की सरकार है बहुमत नहीं मिलना पर एक प्रक्रिया है कि जो भी मुख्य मंत्री हो उसकी पार्टी को अगर बहुमत ना मिले तो वो इस्तिफा देता है और बहुमत मिलने के बाद भी अगर वो मुख्य मंत्री है दुबरा बनना चाता है बनता है तो भी राज्यपाल को इस्तीफ़ लेने की एक विपक्ष में मैं दो जात तीन से आठ में रहा था विपक्ष में रहने पर भी सरकार की हिमत नहीं है कि हमारे वाजिब कामों को रोके और मैं प्रयास करूँगा कि हमारे बुंदी के सभी काम हो मैं बुंदी जी लेकर समस्त कांग्रेस के कारे करता हूँ का भी आभार रिख्ट करता हूँ कि जिनोंने संगतनात्म करूप दे एक जुट होकर कांग्रेस के उम्मिद्वारों को जिताने का सार्थ तक्ति यह लोकत तो दोर्थ हो है ट्रिक हो चार बार हो तीन बार हो बड़े से बड़े दिगेज भी हार जाते हैं मैं उनकी हार पर कुछ कमेंट नहीं करना चाहता मैं तो केवल मातर मद दाता हूं का आभार विर्ट करता हूं तो मैंने पहले ही का था डिकेट टुब इतरन से पहले भी का था कि बुण्दी की तीनों सी ठेम जीत करके और मुक्यमंती जी की जोली में डालेंगे है और कोशिच लिए है कि हम बूंदी की विकास के लिए संगर्श करते रहेंगे हाला कि अभी बक्ष में बेठेंगे हैं लेकिन बूंदी की विकास के लिए पाटन की विकास के लिए बिंडोल्य उणेनुमा की विकास की लिए मैं हरीवोंजी और चांदा जी संगर्श करेंगे ताकि यहां की विकास की गड़्मा हमेशे बेती रहे जहातकर सूअबर मिल प्रशने है कार्यजों का प्रशने है इसके लिए संगर्श करेंगे विदान सभा में क्यूशन उठा करके और हमारे विकास की बात करें बुनी जीले कि कि जिनों एक साथ पहली वार सेटे निकलता है ये कांग्रेस की उसके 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 नहीं तो ये तो श्रीय आप मुझे देओ जिलादेक्स हो इसके आप आपको जिलादेक्स बांद पहले वार रोई था ये तो बहुत अच्छी बात है कि मुझे लगहा कि मेरे पर विश्मयास किया कि विश्मयाद्ध से और में पर टिनोंDate Biz python में आटकर पस टोर बणाभ़ा दा जानेवाद, आज हिंडुली और नहिनुआ के लोगों ने विकास को वोट दिया है, और ये राजस्थान में एक मेसेज दिया है, जो लोग कहते हैं कि विकास के वोट नहीं। को यह पताया है कि राजस्तान की लोगों को इंडोली नह्मा की लोगों को विकास चाहिए काम चाहिए नेताओं से प्यार और सिवा चाहिए मुझे लगता है कि इंडोनी नहिन्वा की माताएं बेहने बजूर्ग नौजवान बच्चे जो उन्होंने प्यार के बदले में प्यार और सिवा के बदले में जो आशिरवाद हमें फुर्दान किया है। मैं समझता हूँ कि यह आशिरवाद हम कभी भूर नहीं पाएंगे और पैंतालिस हजार के विशाल मार्जिन से पूरी हाड़ोती में एक मेसेज देने का काम किया है। कि जो काम करेगा जन्ता उसको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। लेट्रिक लगी है तिनों सीटों पर कॉंग्रेस चीटी है। उनके दम पर आज उन्दी जिले की तीनों सीट जन्ता ने कॉंग्रेस पार्टी की जोली में डाव दी है। मैं समस्ता हूं कि कॉंग्रेस पार्टी के कामू के उपर, कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं की सेवा के उपर, समाने मुक्यमंत्री जी की योजनाओं के उपर, जनताने मोर लगाईए और हमारे बीच में प्रेमी जी आईए प्रेमी जी जिला देख्ष बनने का भी मेसेज है पुरे जिले में पुरे जिले में लेर आ गई उसके बाद में